होली के चार दिन पहले ही पूर्वोत्तर में होली हो रही है पुलज़ल यां पटाके जला रहे हैं चुनाव लोग तंत्र का पर्व कहा जाता है और इस पर्व पर जीतने वालों की भाव भंगिमाएं देखिए ये त्रिपुरा में अगर तला में बीजेपी का दफ्तर है देखिए लोग किस कदर उतकाह में हैं उमंग में हैं उल्लासित हैं यह सब तमाम जो लोग हैं यह बीजेपी के सपोर्टर्स हैं और इनके लिए जो होली है वो पहले ही आ गए है आप देखिए इन सबने गुलाल लगाया हुआ है यहां पर पटाके पूले जा रहे हैं मिठाइया बाटी जा रहे हैं इनका साफ तोर पर कहना है कि यह नरेंद्र मूदी की जो लीडर्शिप है उसकी जीत है और यह दरशाता है कि बीजेपी अब केवल और केवल काव बेल्ट की पार्टी ना रहेकर एक पैन इंडिया पार्टी है आप देखिए लगातार इको खासा जोच है यहां पर लड्डू बाटे जा रहे हैं मिठाईया बाटी जा रहे हैं रस्गूले बाते जा रहे हैं अंज बात करने को चिले कर देखिए लगातार अधिश भाजी भी हो रही है और तो देल चोणाया है आगर तलाका एक महीना पहले से मैं बोल रहा हूँ त इस लिए पूरा का पूरा दफ्टर मगन है महिलाएं नाच रही हैं पुरुषगा रहे हैं आकाश को रंगों से सतरंगी कर दिया गया है एक दूसरे पर लोग गुलाल मल रहे हैं बीजेपी नेताओं और कार्यकरताओं के साथ बीजेपी के सामसद देपलब देव भी दिख रहे हैं वो भी रंग में पुते हुए इधर सूबे के सीम मानिक साहा ने माना ये उनके विकास कारियों की जीत है उन्होंने पीम मोदी की जम करतारी हमारा प्रधान मंत्री जी स्थरा उन्होंने त्रिपुरा को इतना लाइक करते हैं और हमेशा उनको एड्रेस करते हैं वो आये हैं बार बार इहां हमारा उमिद भाई जी यहां पर आये हैं विजेपी उमीद जता रही थी कित्रपुरा में वो बहुत बढ़ी जीत दर्ज करेंगे बहुत बढ़ी जीत तो नहीं मिली बगर जीत तो जीत है इसलिए कार करता भी प्रसंद है मैं आपको दिखाऊँ ये देखिए रसगुले बापस आ गए है देखिए बिल्कुल रसगुले बापस आ गए है ये व्यक्ति जो है तबाम पूरे जो पजार है वहाँ पर लगतार लोगों को किलाए जा रहा है यहाँ पर खुशी मनाई जा रही है ये तबाम जो लोग है ये बीजेपी के कारे करता भी है और वोटर भी है और इनका साफ तौर ये कहना है कि इस तरीके से सरकार ने काम किया पिछले पास सालों में बीजेपी की ने उसका ये पॉजिटिव मैंडेट मिला है इधर बीजेपी का जश्न चल रहा है तो उधर मेघाले में बीजेपी की सहयोगी पार्टी एन पीपी का जश्न चल रहा है देखिए ये मेघाले की राजधानी शिलांग की तस्थीरे हैं शिलांग में मेघाले के मुख्यमंत्री और नैशनल पिपल्स पार्टी के फ्रमुक कॉन्राट संग्मा के आवास पर जश्न हो रहा है और इस जश्न में खुद कॉन्राट संग्मा भी शामिल है यहां भी महिलाएं नाच रही हैं गार ही है नागा लैंड में भी बीजेपी के लिए अच्छी खबर आई है बीजेपी और उसकी सहयोगी पार्टी एंडी पीपी बहुमत के अंकड़े से आगे निकल गई है तो कुल मिलाकर आज का दिन बीजेपी के लिए शांदार रहा है पूर्वोत्तर के तीनों राज्यों में बीजेपी सत्ता में बनी रहेगी इसलिए दिल्ली से लेकर नागा लैंड तर जश्न ही जश्न है राहूल गौतम के साथ उनको मिश्रा अगरतला आज तर